और इसी पर हमारी सहयोगी ग्राउंड जीरो से हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, कर्तव्य पथ से मेरी सहयोगी शिखा ठाकुर मेरे साथ हैं। तो शिखा, कर्तव्य पथ पर आप मौजूद हैं और देखिए नई संसद का उद्घाटन आज हो गया है और यहीं से अपने कर्तव्यों का पालन करेंगे वो तमाम गणमान्य जिन्हें देश की जनता चुनकर इन हाउसेज में भेजती है। इन्हीं को कानून बनाने होते हैं, कानून का पालन करवाना होता है, भारत आगे कैसे बढ़ेगा यहीं पर नीतियां रणनीतियां बनती हैं। तो आज कर्तव्य पथ पर लोग किस तरह से गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं, आजादी के 75 साल पूरे हो चुके हैं और इस अमृत काल में ये नई संसद भवन भारतीयों को एक तोहफे के रूप में।
बिल्कुल अमृता, जिन चंद शब्दों का इस्तेमाल आपने किया कि किस तरीके से उन गणमान्यों को अपने कर्तव्य का पालन करना है, कर्तव्य पथ पर इस वक्त हम खड़े हैं और देखिए उम्मीद भी यही है और कहीं ना कहीं यही विजन प्रधानमंत्री मोदी का रहा है और इसी विजन के साथ लगातार ये काम प्रोसेस होता रहा।
जी
तकरीबन दो साल पाँच महीने का ये वक्त था जब नए संसद को बनने में लगा और आज का दिन मुकर्रर किया गया जिस दिन उद्घाटन होना था। हालांकि इस पर सियासत भी खूब हुई और लेकिन जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी ने भाषण दिया और जिन श्रमजीविकों का उन्होंने जिक्र किया, जिन लोगों का योगदान इस संसद भवन को बनाने में है, उन लोगों को किस तरीके से रोजगार मिली है, इसके साथ ही क्यों जरूरी था ये नया संसद भवन बनाना, क्योंकि ये सौ साल पुराना हमारा संसद था जो जब बिल्कुल बगल में, अब मैं आपको तस्वीरें दिखा नहीं पाऊंगी क्योंकि सिक्योरिटी के लिहाज से मुझे मूव होना पड़ा है। तो चूंकि वो जो हमारी पुरानी बिल्डिंग थी वो सौ साल पुरानी थी, कई सारी चीज़ें होती हैं जिससे टेक्निकली जिन चीज़ों को समझना मुश्किल होता है, उसके लिए नए संसद भवन का बनना ज़रूरी था। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने भाषण में भी इसी बात का जिक्र किया कि इसकी तैयारियां बहुत पहले से चल रही थी, अलग अलग कार्यकाल भी चल रही थी, लेकिन ये हो नहीं सका। ये पॉसिबल हुआ है नरेंद्र मोदी की सरकार में और दो साल पाँच महीने का वक्त प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से लिया गया। और ये देखिए नई बिल्डिंग जो है वो पूरी तरीके से तैयार है, नई टेक्नोलॉजी से लैस है, साथ ही भूकंप विरोधी भी टेक्नोलॉजीज में है। इसी बात का जिक्र मैं पहले भी कर रही थी कि जब ये संसद भवन बनाया गया था तब सिर्फ दो रिक्टर स्केल के पैमाने तक भूकंप को झेल सकता था, लेकिन अब दिल्ली एनसीआर में दो से ज्यादा ही अमूमन भूकंप के झटके आते हैं, ऐसे में वो निरोधी नहीं था बहुत ज्यादा, इसीलिए नए संसद भवन की जरूरत थी। नई टेक्नोलॉजीज, बदलता युग है, बदलता भारत है, तो नई तस्वीरों की जरूरत थी, नई टेक्नोलॉजीज चाहिए थी, इसलिए नए संसद भवन की जरूरत रही। अब आपका दूसरा सवाल था कि लोगों के अंदर क्या कुछ माहौल है, तो जो कि सिक्योरिटी के इतने तगड़े इंतजाम है, ये मैं कर्तव्य पथ से आगे की तरफ मूव नहीं कर पाई हूँ, लेकिन पूर्णिमा लगातार बातचीत कर रही थी वहाँ जो लोग मौजूद थे, और आज हर भारतवासी का सीना गर्व से चौड़ा हो चुका है अमृता, क्योंकि देखिए ये एक एक लोकतंत्र, एक लोकतंत्र हमारे लिए एक मंदिर की तरह है, वो किसी भी पार्टी के लिए हो, देश की किसी भी जनता के लिए हो, किसी भी आम आदमी के लिए हो।
जी
तो आज एक नए मंदिर का निर्माण हुआ है और मुझे लगता है कि हर एक देशवासी आज जरूर खुश है। और जब इतिहास पुराने पलट के 2023 का समय देखा जाएगा तो ये स्वर्णिम अक्षरों में जरूर लिखा जाएगा। अमृता।
बिल्कुल, देखिए शिखा, तीन सवाल विपक्ष के पास थे। एक, जरूरत क्या है, दूसरा, इतना खर्चा क्यों हुआ, तीसरा, उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्यों किया। और तीनों ही सवालों के जवाब इसकी क्षमता, इसकी आधुनिकता और इसकी जरूरत आज दे चुकी है कि ये नई इमारत को कैसे बनाया गया, क्यों बनाया गया और आज इसका उद्घाटन इस तरीके से जो हुआ है, ये भव्य तस्वीर जो देखी है, न सिर्फ देश बल्कि विदेशों में भी इस तस्वीर की चर्चा है। और आजादी के अमृत महोत्सव में जिस तरह से देश आगे बढ़ा है, यहीं से अब इतिहास लिखा जाएगा। और ये कहा जा सकता है शिखा कि जो इबारत अब लिखी जाएगी वो वाकई में आजाद और आगे बढ़ने वाले प्रगतिशील विकसित भारत की होगी।
जी। हम्म देखिए अमृता, बहुत ये चूंकि जो तीन चीजें आपने कही उसका जिक्र मैंने अभी आपसे ऑलरेडी किया था, लेकिन देखिए इसमें सबसे खास बात क्या रही, सेंगोल की भूमिका सबसे ज्यादा अहम रही। सेंगोल वो राजदंड जो पौराणिक काल से चला आ रहा है, चोल साम्राज्य के समय से और शायद उसके पहले से भी चला आ रहा है, और वो राजदंड जब लेकर के आज प्रधानमंत्री मोदी अंदर संसद में घुसते हैं और तमाम जितने भी साधु संत थे वो उनके आगे आगे चल रहे थे, तो आपको पौराणिक समय जरूर याद आया होगा। जब आप अंदर की तस्वीरें देखा आपने, जो वो वीडियो रिलीज किया गया सरकार की तरफ से, तो आपने देखा कि रामायण महाभारत काल की आकृतियां उस पर अंकित थी। तो कहीं ना कहीं उस काल को, और प्रधानमंत्री मोदी ने अपने संबोधन में कहा भी कि वो पुरानी वाली स्थिति और आज की आधुनिक स्थिति, इसका एक ही समावेश है, तो इसको समझना बहुत जरूरी है। और सेंगोल की अगर हिस्ट्री हम लगातार अपने दर्शकों को बता भी रहे हैं उसके इतिहास के बारे में, सेंगोल हमारे पास ही था, लेकिन कहाँ था किसी को, को, कोई आइडिया नहीं था। लगातार उसको ढूंढने के लिए भी प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से प्रयास किए जाते रहे। तो अब जरा आप सोचिए कि जब इतिहास लिखा जाएगा, 2023 का वक्त लिखा जाएगा और तब एक बार फिर से उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद 2023 में सेंगोल का जिक्र आएगा, तो भारत की जो कहानी है, एक अखंड भारत का जो स्वरूप रहा है भारत का, वही उन स्वर्णिम अक्षरों में देखा जाएगा और ये अपने आप में बहुत ही गौरवान्वित क्षण है। अमृता।
बिल्कुल, देखिए ये तो लिखा ही जाएगा, लेकिन इसके साथ साथ विपक्ष की भूमिका क्या रही शिखा, ये भी लिखा जाएगा। और क्या आज हम ये कह सकते हैं कि एक ऐतिहासिक गलती कर बैठा है विपक्ष?
हम्म देखिए, क्योंकि लगातार अदिति से भी हमारी चर्चा हो रही थी और अदिति ने भी कहा कि मल्लिकार्जुन खड़गे को आज यहाँ होना चाहिए था, लेकिन भारी दबाव में कहा जा सकता है क्योंकि राहुल गांधी की तरफ से और विपक्ष की तरफ से जिस तरीके से इस पूरे पैमाने, इसको जिस पैमाने पर आका गया है, उनकी तरफ से, राहुल गांधी की तरफ से ट्वीट भी हमने अपने दर्शकों को दिखाया। राहुल गांधी ने साफ तौर पर कहा कि इसे राजाभिषेक समझ रहे हैं PM Modi, और PM Modi की तरफ से ये गलती हो रही है। लेकिन आप यकीन मानिए, विपक्ष के कई ऐसे नेता हैं, जो कई ऐसे दल थे जो आज यहाँ संसद के उद्घाटन का हिस्सा बन रहे थे, उनकी सोच ऐसी नहीं थी।
हम्म
बहुत सारे ऐसे बड़े नेता हैं विपक्ष में जो बैठे हुए हैं, उनकी सोच ऐसी नहीं थी। तो यहाँ दिक्कत ये हो जाती है कि हर एक चीज को राजनीति के तराजू पर तौलना ये ठीक नहीं होता अमृता, क्योंकि ये मंदिर किसी एक शख्स का नहीं है, किसी एक दल का नहीं है, ये पूरे भारत का मंदिर है। पुराने से हम आधुनिक की तरफ बढ़े हैं और इसका सम्मान होना चाहिए था।
बिल्कुल शिखा, लौटूँगी आपके पास। देखिए सवालों की फहरिस्त भी लंबी है और इसे जितना इसके बारे में बात की जाए, जितनी इसकी सराहना की जाए, जितना तारीफ की जाए वो कम है।